Hello cadets, welcome to the last lecture of your 17th chapter, that is measurement. आज अपन को करेंसी के बारे में पढ़ना है और टेम्परेचर, बुखार है कि नहीं, कोविड में आपको टेम्परेचर नापने के लिए। चलो तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। इंडियन करेंसी से तो आप एकदम वाकिफ हो, है कि नहीं? ऐसा तो है नहीं कि कुछ खरीदने नहीं जाते होगे, चॉकलेट्स वगैरह तो खरीदने जाते ही होगे, तो आपको मालूम है अपने जो इंडियन रूपी है उसका सिंबल कैसा है, ऐसा। वन रुपीज, टू रुपीज, हंड्रेड रुपीज का नोट, वन थाउजेंड का नोट, वन थाउजेंड का तो बंद हो गया, टू थाउजेंड का नोट्स, फाइव हंड्रेड का नोट्स, है कि नहीं? तो आपने ये देखा है। तो रूपी का सिंबल कैसा है, ऐसा र और लाइन, ठीक है, र टाइप का बनाना है और फिर उसमें लाइन। तो this is your representation of rupees. जैसे अगर मेरे को बोलना है पांच सौ रुपए, तो मैं क्या बोलूंगा, पांच सौ रुपए, rupees five hundred, rupees two thousand, rupees ten. Are you getting my point? या टू टेन रुपीज, आप पीछे भी लगा सकते हो, रुपीज टेन या टेन रुपीज। तो अब आपको बस यहाँ पर एक चीज का कन्वर्जन मालूम होना चाहिए, एक रुपए में कितने पैसा होते हैं। पैसा भी यूनिट है किसका, मनी के लिए, और रुपीज भी किसका यूनिट है, मनी के लिए। रूपी एक यूनिट क्या है, रूपी, और एक है पैसा। सुना हुआ है, बोलोगे सर ये कौन नहीं सुना है। तो एक रुपीज में कितने पैसा होता है, तो आपको मालूम है एक रुपीज में सौ पैसा होता है। बस ये याद रखना है। मतलब अगर मैं बोल दूं दस रुपए, दस रुपए में कितना पैसा, तो आप बोलोगे सर एक में कितना होता है सौ, तो दस में कितना हो जाएगा, दस इंटू सौ, एक हजार पैसा। आप क्या बोलोगे, एक हजार पैसे। यस, डन, चमक गया ये। एक रुपीज में कितना होता है, सौ पैसा, तो दस रुपए में कितना होगा, एक हजार पैसा। बस ये कन्वर्जन आना चाहिए। ये सौ पैसा को कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा, एक रुपए में कन्वर्ट करना है तो सौ से डिवाइड करना पड़ेगा। सौ पैसे है ना, सौ को सौ से डिवाइड करोगे तो एक रुपए। तो जब भी पैसे को रुपीज में कन्वर्ट करना है तो डिवाइड बाई हंड्रेड, और रुपीज को पैसे में कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। बस इतना ही याद रखना है। क्लियर? चलो तो क्वेश्चन कर लेते हैं इसके ऊपर फटाफट जल्दी से। 27.3 रुपीज है, उसको पैसे में कन्वर्ट करना है, तो रुपीज को पैसे में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना रहता है, पॉज करो स्क्रीन को पहले और अटेम्प्ट करो। पहले पॉज करना पड़ता है, ठीक है। सबसे पहले क्या करना पड़ता है, सबसे पहले आपको स्क्रीन को पॉज करके अटेम्प्ट करना रहता है। चलो देखो, एक रुपीज में सौ पैसे होते हैं, तो 27.3 रुपीज में कितने होंगे, 27.3 इंटू सौ पैसे, तो ये कितना हो गया, 2730। दो सौ से मल्टीप्लाई किया ना तो डेसिमल एक पीछे और एक और पीछे चल जाएगा, तो 2730 पैसे, 2730 पैसे। D is the correct answer.
चमक गया, इजी था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। पैसे को रुपीस में कन्वर्ट करना है, करो, स्क्रीन को पॉज करो, अटेम्प्ट करो। कर लिया, बहुत इजी है। क्या करना है सर, हंड्रेड से डिवाइड, तो हंड्रेड से आपने डिवाइड कर दिया, तो सौ से जब आप डिवाइड कर लिए तो कितना मिल गया, तीन सौ साठ रुपीज। तो पैसे को आपने रुपीज में कन्वर्ट किया तो आपका आंसर आ गया तीन सौ साठ रुपीज। Then बहुत ज्यादा सिंपल था ये तो, मतलब इंडियन करेंसी तो आप बोलोगे सर इससे ज्यादा इजी तो और पूरे सत्रह चैप्टर में कुछ नहीं था। चलो लास्ट चीज है टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या चीज के लिए बनाया गया है भैया, क्यों? कोई चीज कितनी गर्म है या कितनी ठंडी। सोचो गैस चालू है, उसके ऊपर कोई एक आपका यूटेंसिल रखा हुआ है, कोई एक बर्तन रखा हुआ है, जाके टच करो, आ, आ उई मां करके चिल्लाओगे, तो गर्म था वो, है कि नहीं? और वहीं पर एकदम बर्फ को हाथ में लगाओ, ऊ, ठंडा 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 कूल कूल नवरत्न का तेल, है कि नहीं? तो जब आप कोई ठंडी चीज को छू रहे हो तो एकदम ठंडा लग रहा है। तो कोई चीज कितना ठंडा है या कोई चीज कितना गर्म है, ये किस क्वांटिटी से बताओगे, ये भी तो जानना जरूरी है ना। तो ये क्वांटिटी आपको बताता है temperature, T M P R A T U R E. Temperature जो है, जिसको टी से डिनोट करते हैं, ये टेम्परेचर आपको बताएगा कोई चीज कितनी गर्म है या कोई चीज कितनी ठंडी है। कूल, ठीक है, कैप्टन कूल हो या फिर एकदम आग बबूला वाले एकदम क्रोधित इंसान हो आप, तो ये कौन बताता है? टेम्परेचर। अब टेम्परेचर की भी यूनिट होगी, जैसे लेंथ की है metre, centimetre, decimetre, hectometre, kilometre, weight की है केजी, ग्राम, है कि नहीं, मिलीग्राम, सेंटीग्राम, टाइम की है सेकेंड, आवर, डे, मिनट्स, है कि नहीं, वीक, मंथ, ईयर, ये सब सेकेंड की यूनिट्स हैं। एरिया की metre square, centimetre square, volume की metre cube, volume cube, centimetre cube. वैसे ही टेम्परेचर की बहुत सारी यूनिट होती है, जिसमें से आपको पढ़नी है दो, कौन कौन सी, सेल्सियस और Fahrenheit, degree Celsius and degree Fahrenheit. Degree Celsius को ऐसे दिखाते हैं, डिग्री सेल्सियस, डिग्री फ़ारेनहाइट। जैसे अगर मेरे को बोलना है thirty degree Celsius, thirty degree Fahrenheit, तो thirty degree Celsius, thirty degree Fahrenheit, ठीक है। चलो, तो अब आपको यहां पर बस कन्वर्जन आना चाहिए, जैसे मीटर का सेंटीमीटर में कन्वर्जन आता था वैसे। तो बस ये दो फॉर्मूले हैं जो आपको याद रखने हैं। जब भी आपको क्वेश्चन दिया है सेंटीमीटर में, मान लो अगर मैं बोल दूं दस सेंटी, दस सेंटीमीटर बोल रहा हूं, डिग्री सेल्सियस में टेन डिग्री सेल्सियस, मैं बोलूं बताओ ये कितने फ़ारेनहाइट के बराबर होगा, तो आपको क्या करना है, इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है। सेल्सियस कितना, दस, तो nine by five into ten plus thirty two, ये हो जाएगा फ़ारेनहाइट में। क्लियर? तो जब भी सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है तो ये formula nine by five into Celsius plus thirty two. और अगर एक फॉर्मूला याद है तो दूसरा याद ही है, फाइव को उधर ले जाओ, नाइन को उधर ले जाओ और उससे पहले थर्टी टू को उधर ले जाओ, तो एफ माइनस थर्टी टू हो जाएगा, थर्टी टू यहाँ प्लस में है, थर्टी टू यहाँ प्लस में, इसको उधर ले जाओगे तो माइनस में, तो एफ माइनस थर्टी टू, और फाइव ऊपर चल जाएगा नाइन नीचे, तो देखो five by nine F minus thirty two. तो अगर कोई एक भी याद रखोगे तो चलेगा, या दोनों याद रखना है दोनों याद रख सकते हो। क्या करना है, nine by five into Celsius plus thirty two, बस nine by five into Celsius plus thirty two, कितना सिंपल सा फॉर्मूला है, nine by five into Celsius plus thirty two. तो देखो फाइव टू जा टेन, नाइन टू जा एटीन, एटीन प्लस थर्टी टू, eight nine ten का zero carry one, three four five, fifty, fifty degree Fahrenheit. मतलब टेन डिग्री सेल्सियस किसके बराबर होगा, फिफ्टी डिग्री फॉरेनहाइट के। वैसे ही अगर फॉरेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करना है तो ये फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो। टेम्परेचर क्या होता है, गर्मी और कोई भी चीज कितना ठंडा है या कोई भी चीज कितना गर्म है। Temperature is a quantity defined to measure the degree of hotness और coldness is known as temperature. और degree Celsius Fahrenheit is the unit of temperature. और उनके बीच में कन्वर्जन का एक फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है। चलो क्वेश्चन करते हैं, एक दो क्वेश्चन करते हैं फिर चैप्टर खत्म, चैप्टर की समाप्ति पक्का। थोड़ा लंबा चला गया आपका ये चैप्टर, लेकिन don't worry, दो क्वेश्चन फिर खत्म। 302 डिग्री फॉरेनहाइट है, उसको सेल्सियस में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले याद करोगे फॉरेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करना है, तो Celsius is equal to five by nine Fahrenheit minus thirty two, ये था फॉर्मूला, ठीक है। तो Celsius is equal to five by nine, कितना फॉरेनहाइट 302, 302 माइनस थर्टी टू, 302 में से दो घट गया 300, 300 में से 30 और हटाना है, 300 में से 30 हटा दोगे तो 270, तो 5 इंटू दो सौ सत्तर अपॉन नौ, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, यस नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो थर्टी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एक सौ पचास डिग्री सेल्सियस। तो 302 डिग्री फॉरेनहाइट किसके बराबर है, 150 degree Celsius, 150 degree Celsius. Done, तो A is the correct. Done हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, सेल्सियस को फॉरेनहाइट में कन्वर्ट करना है, तो फॉरेनहाइट का फॉर्मूला क्या है, फॉरेनहाइट का फॉर्मूला है भैया nine by five Celsius plus thirty two. तो देखो nine by five into Celsius कितना, thirty plus thirty two, five six thirty, ठीक है, सिक्स नाइन जा fifty four plus thirty two, four plus two six, five plus three eight, eighty six degree Fahrenheit. मतलब थर्टी डिग्री सेल्सियस आपका होता है एटी सिक्स डिग्री। डन, चमक गया। फॉर्मूला क्या था दोनों, nine by five C plus thirty two Celsius को फॉरेनहाइट में कन्वर्ट करने के लिए और फॉरेनहाइट से सेल्सियस में कन्वर्ट करने के लिए ये वाला फॉर्मूला। पहले इस क्वेश्चन में फॉरेनहाइट से सेल्सियस में कन्वर्ट करने वाला फॉर्मूला यूज किए, फिर यहाँ पर सेल्सियस से फॉरेनहाइट में कन्वर्ट करने वाला फॉर्मूला। तो इजी आपका आंसर आ गया 86 डिग्री फॉरेनहाइट। तो this is your answer.
इसी के साथ आपके सारे चैप्टर कंप्लीट होते हैं। मैथ्स के पूरे सत्रह चैप्टर आपके complete. Okay, congratulations, you have completed all the chapters. तो अपना प्रीवियस स्टेशन क्या था? मेजरमेंट गया। नेक्स्ट, जा जी ले अपनी जिंदगी। ओके, तो अब प्रॉपर रिवाइज करो, प्रॉपर नोट्स बनाओ, ये आपकी जिम्मेदारी है। करोगे पक्का? आपकी जिम्मेदारी है नोट्स बनाना, रिवाइज करना, एक्सरसाइज करना। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करो, और कहीं पर कुछ डाउट है, कुछ और समझना है, कोई तकलीफ है, पढ़ाई के अलावा भी कोई तकलीफ है, तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, ठीक है। आप मेरे साथ Telegram Group, WhatsApp ग्रुप में जुड़ सकते हैं, जो आपको लिंक आपको मिल जाएगी चैनल में, सॉल्युबल साइंस में, ठीक है। और बाकी थैंक यू पूरा का पूरा लेक्चर देखने के लिए, ठीक है। आगे जुड़े रहो हमारे साथ, और भी बहुत सारी चीजें आपके लिए आने वाली हैं। तो आज अपन इस चैप्टर को यहाँ पर कंप्लीट करते हैं, फिर मिलेंगे आगे आपके आगे की क्लासेस के लिए और भी अलग-अलग मॉड्यूल्स को लेकर के। अभी तो एक्सरसाइज भी आएंगी, एक्सरसाइज वगैरह पूरी आपकी यहाँ पर आएंगी, ठीक है। चलो तो एंड करते हैं। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो Sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।